हेलो एवरीवन, आज हम बात कर रहे हैं ऑब्जर्वेशन मेथड की। लास्ट लेक्चर में जाना था क्वेश्चनियर के बारे में और ये हम पढ़ रहे हैं इवेल्युएशन के टूल्स एंड टेक्निक्स में। ठीक है, ऑब्जर्वेशन मेथड बहुत ही पॉपुलर मेथड का कह सकते हैं आप इसको इवेल्युएशन करने के लिए, इजी भी होता है, कॉमनली यूज्ड मेथड है ये। ऐसी ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें दूसरों के बिहेवियर को ऑब्जर्व किया जाता है और इस प्रोसेस के दौरान उसके उनके बिहेवियर को रिकॉर्ड किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर स्पेसिफिक स्पेसिफिकली हम बात करेंगे स्टूडेंट्स के बिहेवियर की कि स्टूडेंट्स के बिहेवियर को कैसे आप रिकॉर्ड कर सकते हो, कैसे ऑब्जर्व करेंगे और उसके बेसिस पे बच्चे की इवेल्युएशन को करेंगे। इवेल्युएशन के लिए ऑब्जर्वेशन मेथड को जब यूज़ करते हैं तो ऑब्जर्वे ऑब्जर्वेशन का अर्थ होता है व्यू और देखना। ठीक है, जब हम ऑब्जर्व करते हैं किसी भी थिंग को या किसी आ, किसी थिंग या किसी एस्पेक्ट को, स्टूडेंट के बिहेवियर को, तो हम क्या होते हैं उसके बारे में अवेक होते हैं, जागरूक होते हैं, तभी हम ऑब्जर्व करते हैं। ठीक है, अब टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन में हम जानेंगे कि कैसे आप ऑब्जर्वेशन कर सकते हो और उसका क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है। डेफिनेशंस कुछ यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ आपको, आप ये नोट डाउन कर लीजिए कि observation studies as those that involve the systematic recording of observable phenomena और behaviour in a natural setting. जैसे है वैसे ही क्या करेंगे आप, ऑब्जर्व करेंगे और उसके बेसिस पे अपने रिजल्ट्स बताएँगे। बच्चा क्लासरूम में जैसा है आप उसको वैसे ही ऑब्जर्व करते जाएँगे, उसके बिहेवियर के बारे में जानना आप शुरू कर देंगे। ठीक है, नेचुरल सेटिंग का यहाँ पर ये अर्थ है, आपने छेड़छाड़ नहीं की उसके लिए, अपने रिजल्ट को लाने के लिए स्पेसिफाई उसको पहले से तैयार नहीं किया कि आप ये करेंगे तो फिर मैं आपको ऑब्जर्व करूँगा इस तरीके से। अब वो टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन जब पढ़ेंगे तो थोड़ा सा जो डिफरेंस इसमें आएगा मेरी बात में, इस वाली बात में, वो आप वहाँ पर डिटेल में समझ सकते हैं। अब हम ऑब्जर्व क्यों करते हैं? क्योंकि ऑब्जर्वेशन के माध्यम से ही हमें दूसरों के बारे में जानने को ज़्यादा अच्छे से मिलता है, जो कि नेचुरल सेटिंग में होता है। नेचुरल सेटिंग का अर्थ यह है कि जो जैसा है हम उसके बारे में अच्छे से जान सकते हैं जब हम उसको ऑब्जर्व करेंगे। ठीक है, उनको हम आ, किसी और मेथड से भी इवेल्युएट करते हैं, लेकिन ऑब्जर्वेशन मेथड की बात जब करते हैं तो ये इजी हो जाता है हमारे लिए। ठीक है, और करेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं ऑब्जर्वेशन की? एक तो साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन सिस्टमेटिक होती है, स्पेसिफिक होती है ऑब्जर्वेशन। देखो, अगर मैं आपके बिहेवियर को ऑब्जर्व कर रही हूँ, ठीक है, अगर मान लीजिए या तो मैं आपके पूरे जो पूरा जो बिहेवियर है, टोटल पर्सनैलिटी जो है आपकी, उसको ऑब्जर्व करती रहूँगी, लेकिन जब मैंने स्पेसिफाई कर दिया कि मुझे कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो आ, ऐसे चाहिए जो डिबेट कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकें, तो मैं आपकी उस वाली कैपेबिलिटी को ध्यान में रखकर ही आपको ऑब्जर्व करूँगी। तो ऑब्जर्वेशन इज़ स्पेसिफिक. ठीक है, जब आपने इवेल्युएट करना होगा तो कुछ स्पेसिफिक एरियाज आपने मेंशन किए होंगे, तो उसके हिसाब से आप ऑब्जर्व करते जाएँगे बच्चों को। ओवरऑल तो करेंगे ही, लेकिन जब स्पेसिफाई करना होता है तो वहाँ पर ऑब्जर्वेशन स्पेसिफिक भी हो सकती है। साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन इज़ ऑब्जेक्टिव भी होती है और ऑब्जर्वेशन इज़ रिकॉर्डेड इमीडिएटली, एकदम से आप रिकॉर्ड कर सकते हो किसी के बिहेवियर को, ठीक है। ऑब्जर्वेशन इज़ वेरीफाइबल, ठीक है। ये कुछ इसकी करेक्टरिस्टिक्स थी। डिटेल में यहाँ करेक्टरिस्टिक्स दी गई हैं ऑब्जर्वेशन की, ये भी देख लीजिए आप। It's a both physical और मेंटल एक्टिविटी होती है। मेंटल एक्टिविटी है जब आप किसी को बिना बताए अपने अपने दिमाग में ही सोच रहे हो किसी के बारे में, ठीक है। फिजिकल हाँ ठीक है, आपने इन्वॉल्व भी कर लिया उनको तो फिजिकल एक्टिविटी भी हो जाएगी। सेलेक्टिव होती है, पर्पस पर्पोजिव होती है, नॉट कैजुअल कि आप ऐसे ही नहीं करते हो, आपका कोई ना कोई पर्पस होता है। और ये नेचुरल सोशल कॉन्टेक्स्ट इन में जब लोग होते हैं तो उसमें आप ये कर सकते हो, ठीक है। ये एक सिंपल सी बात है जो यहाँ पर दी गई है, करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑब्जर्वेशन, इसमें आप ध्यान रख लीजिए इसको। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन, किस तरीके की ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं, ठीक है। आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आप लोगों को कैसे ऑब्जर्व कर सकते हो, कोई चल रहा है रास्ते में उसको ऑब्जर्व करेंगे, पानी पी रहा है उसको ऑब्जर्व करेंगे, या फिर उसको बताएँगे कि अच्छा तुम आ, ये लिखो मैं तुम्हें ऑब्जर्व कर रहा हूँ। इस तरीके से ये आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन में जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। पहला है पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, यानी कि वो जो सामने जो पार्टिसिपेंट है वो उस उनको उसके बारे में पता होगा, ठीक है, कि उसको कोई ऑब्जर्व कर रहा है, तो उस तो उस तरीके से क्या होगी, उसकी ऑब्जर्वेशन होगी। जब आप ऑब्जर्व कर रहे हो किसी को और सामने वाले को थोड़ा सा आइडिया आपने दे दिया है कि अच्छा आप ये काम करते रहो, ये वैसा नहीं है कि आपने उसको पहले से ही बोल के रखा है कि आप इस तरीके से बिहेवियर शो करेंगे, नहीं, आप उनको ये बताएँगे कि आप ये काम करो, हम आपको ऑब्जर्व कर लेंगे, ठीक है। और नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन का अर्थ ये होता है कि आप इन आप आ, किसी को ऑब्जर्व करो लेकिन वो उसके बारे में अवेयर नहीं है कि उसको ऑब्जर्व किया जा रहा है। एक होती है डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन और इनडायरेक्ट ऑब्जर्वेशन, एक कंट्रोल्ड एंड अनकंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन। ये कुछ टाइप्स हैं इसके बारे में। जो डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन है, डायरेक्टली आप ऑब्जर्व करना स्टार्ट करते हो, जिसमें जिसमें आपने आपने जो जो भी पर्पस है उसको अच्छे से अच्छे से तैयार कर लिया है, उसका परफॉर्मा कि किस तरीके से आपने ऑब्जर्व करना है। और इनडायरेक्ट में आप क्या करेंगे, इनडायरेक्ट में उतना स्पेसिफाई नहीं करेंगे ऑब्जर्वेशन के पर्पस को, ऑब्जर्व सॉरी ऑब्जर्वेशन के पर्पस को स्पेसिफाई करेंगे, लेकिन वो डायरेक्टली मेंशन नहीं किया जाएगा पार्टिसिपेंट्स के सामने। कंट्रोल ऑब्जर्वेशन का अर्थ यहाँ पे होता है कि कुछ चीज़ों को आपने कंट्रोल किया है। फॉर एग्जाम्पल क्लासरूम में आप बच्चों की राइटिंग कंपटीशन ही कर रहे हो, आप उनको ऑब्जर्व करते हो कि वो चीटिंग करते हैं या क्या करते हैं, टेस्ट है, तो कुछ चीज़ें आपने कंट्रोल की हुई हैं कि आपने डिसिप्लिन में बैठना है, डेस्क पे इस तरीके से बैठना है, किसी से बात नहीं करनी है, कुछ चीज़ें जो हैं वो आपने कंट्रोल की हुई है, फिर आप उनको ऑब्जर्व भी कर रहे हैं साथ में। अनकंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन में इस तरीके से आप कुछ भी नहीं करेंगे, टोटल नेचुरल सेटिंग जो होगी उसी में ही आप उनको ऑब्जर्व कर लेंगे, ठीक है। ये टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन मैंने आपको थोड़ा आपकी नॉलेज ज़्यादा इसमें हो जाए इसलिए ऐड कर दिया। अब एडवांटेजेस क्या हैं और डिसएडवांटेजेस क्या हैं वो जानते हैं। पहले बात कर रहे हैं एडवांटेजेस की। एडवांटेजेस ऑफ ऑब्जर्वेशन मेथड की बात करते हैं। एक तो रिलायबल है, वैधता है इसकी, विश्वसनीय है, सॉरी विश्वसनीय है और ये ऑब्जेक्टिव है। नेचुरल सेटिंग में किया जा सकता है, बहुत कोई टफ नहीं है। अच्छा सॉरी, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन की जब हम बात करते हैं ना, कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन की, तो एक काइंड ऑफ अगर बात करते हैं तो लैब की, लैब में मान लीजिए आपको एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, ठीक है, वहाँ पर चीज़ों को आपने कंट्रोल किया हुआ, तो आप वहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे कि अच्छा आपने ये यहाँ पर दो प्रोडक्ट थे आपस में मिलाए, फिर इनका क्या रिजल्ट आएगा, कुछ तरीके इस तरीके से। तो ये बेस्ट एग्जांपल मैंने आपको क्लासरूम का दे दिया कि क्लासरूम में जब टेस्ट लिया जाएगा और किस तरीके से बच्चे का बिहेवियर होता है वो आप जो देखना चाहेंगे आपके स्पेसिफाई कर दिया गया होगा, आपने खुद ही किया होगा उसको, ऑब्जेक्टिव क्या है उसके हिसाब से फिर आप बच्चे को इवेलुएट कर लेंगे। एडवांटेजेस की बात कर रहे थे कि नेचुरल सेटिंग में होता है, useful for young and shy children. Questionnaire के बारे में जब आपने जाना था या इंटरव्यू के बारे में हम इसके बाद जानेंगे, तो वहाँ पर क्या है, जो शाई पीपल हैं वो बात नहीं कर पाएंगे खुल के, लेकिन अपने कंफर्ट जोन में सारे ही रहते हैं, तो वो जो जैसा रह रहा है उसको उसी के हिसाब से हम क्या कर लेंगे, ऑब्जर्व कर लेंगे। तो जो शाई पीपल होंगे या छोटे बच्चे जो हैं जो फिल नहीं कर सकते क्वेश्चंस को या बात ज़्यादा खुल के बात नहीं कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, उनके ऊपर कोई भी बर्डन नहीं आएगा, सारा का सारा काम हम खुद कर लेंगे और अपने इवेलुएशन को भी कर सकते हैं। नो नीड ऑफ इक्विपमेंट और टूल, ठीक है, useful for individual as well groups के बारे में भी, मतलब बहुत ही ईजी है ये। जितन अगर आप किसी इंडिविजुअल की ऑब्जर्वेशन कर रहे हो तो आप ग्रुप की भी वैसे ही कर सकते हो। इमीडिएट डिटेक्शन ऑफ प्रॉब्लम्स हो जाता है इसमें। Most direct measure of behaviour है ये, provide direct information, easy to complete, save times, can be use in natural और एक्सपेरिमेंटल सेटिंग। जब आप कंट्रोल की बात करते हो ना तो एक्सपेरिमेंटल सेटिंग की हम बात करते हैं, और नेचुरल की बात करते हैं तो अनकंट्रोल्ड में आ जाएगा, ठीक है। ये इसकी सारी एडवांटेजेस हैं, लेकिन साथ साथ में कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, वो भी दे, देख लेते हैं। डिसएडवांटेजेस ऑफ ऑब्जर्वेशन मेथड है लेस एक्यूरेसी, सब्जेक्टिविटी, कितना सही है। देखो सामने से जो ऑब्जर्व कर रहा है वो किस हिसाब से रिजल्ट बना रहा है, ये डिपेंड करता है कि कितना सही है या कितना गलत है। इसमें आप इन्फ्रेंसेस, अनुमान लगा के, जितनी मेरे पास इंफॉर्मेशन होगी मैं उसी के हिसाब से सामने वाले को ऑब्जर्व करूंगी, ठीक है। अगर मैं मानती हूँ कि आ, कोई बच्चा अगर ज़्यादा ऊँची आवाज़ आवाज़ में बात करता है तो मैं अगर मैंने मैंने ये सुना पड़ा होगा कि और माना होगा कि तो वो बच्चा बदतमीज़ होता है या फिर वो सेंसिटिव नहीं है तो मैं क्या कर दूँगी सारे बच्चों को इसी मापदंड पे उनको सेंसिटिव नहीं कहूँगी, ठीक है? तो ये डिपेंड करता है कि मेरी इन्फॉर्मेशन कितनी है, यानी कि ऑब्जर्व करने वाले के पास कितनी नॉलेज है तो उसके हिसाब से वो इन्फ्रेंसेस लगाते हैं, ठीक है, अपने एक्सपीरियंसेस के, के हिसाब से, उसके पास कितनी नॉलेज है उसके हिसाब से। Objective recording, lack of competencies, इसी के बारे में बात की जा रही है, और अननेचुरल सिचुएशंस में भी होता है ये, एक्सपेंसिव हो जाता है सम टाइम जब आप इसको कंट्रोल वे में चल करने की कोशिश करते हैं ग्रुप्स में, या फिर इसको कैसी डाटा को मॉडिफाई करेंगे, डाटा को इन्फॉर्मेशन जो है टोटल उसको किस हिसाब से करेंगे, सम टाइम ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है जब इस तरीके की प्रोसेस को करना पड़ता है। स्लो है ये, बाइस्ड भी हो सकता है। समटाइम ऐसा होता है कि कोई बच्चा है अच्छा है लेकिन मेरी उसके साथ अच्छी ट्यूनिंग नहीं है, हो सकता है ऐसा, उसके साथ अच्छी ट्यूनिंग नहीं है, बेचारा अच्छा काम कर रहा है, लेकिन मैं क्या करूँगी, ऑब्जर्व कर रही हूँ उसको, तो मैं उसको अच्छा नहीं कहूँगी क्योंकि मेरे माइंड में ऑलरेडी सेट मैंने कर लिया है कि ये स्टूडेंट अच्छा नहीं है, ठीक है। Lack of cooperation from peoples और फेवरिज्म के बारे में, आ, में भी बात कर रहे हैं।